नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। नीट यूजी मामले पर Supreme Court ने आज एक बड़ा फैसला सुनाया। जी हां, विस्तार से एक अहम फैसला आज नीट यूजी मामले में Supreme Court के द्वारा सुनाया गया है। कोर्ट ने कहा है कि सभी दलीलों को सुनने के बाद इस नतीजे पर पहुंचा गया है कि पेपर लीक का मामला सिस्टमैटिक फेलियर नहीं है। यानी कि Supreme Court ने एक बड़ा आरोप भी लगाया है, सिस्टम में फेलियर होने का हवाला दिया जा रहा था जिस वजह से पेपर लीक का मामला सामने आया, पर Supreme Court ने ये फैसला सुनाया है। कोर्ट ने आगे ये भी कहा कि पेपर लीक बड़े पैमाने पर नहीं हुआ है, लीक का मामला केवल पटना और हजारीबाग तक ही सीमित था। इससे पहले बता दें कि Supreme Court ने आदेश दिया था कि परीक्षा दोबारा नहीं कराई जाएगी। कोर्ट ने कहा था कि इस बात का पर्याप्त सबूत नहीं है कि परीक्षा की पवित्रता का उल्लंघन हुआ है। नीट यूजी परीक्षा 5 मई को हुई थी, इसके बाद 4 जून को इसका रिजल्ट सामने आया था। रिजल्ट सामने आने के बाद कई छात्रों ने Supreme Court में परीक्षा में हुई गड़बड़ी के खिलाफ याचिका दायर कर दी थी। Supreme Court ने शुक्रवार को अपने फैसले में कहा कि नीट यूजी 2024 के पेपर में कोई व्यवस्थित उल्लंघन नहीं हुआ है। पेपर लीक केवल पटना और हजारीबाग तक ही सीमित था। Supreme Court का यह भी कहना है कि नीट यूजी 2024 पेपर लीक कोई सिस्टमैटिक नाकामी नहीं है। वहीं कोर्ट ने आगे अपने आदेश में यह भी बताया है कि केंद्र द्वारा गठित समिति परीक्षा प्रणाली की साइबर सिक्योरिटी में संभावित कमजोरियों की पहचान करने और उसके अलावा जांच बढ़ाने की प्रक्रिया और परीक्षा केंद्रों की सीसीटीवी निगरानी के लिए टेक्निकल एस्पेक्ट के लिए एसओपी तैयार करने पर भी विचार किया जाएगा। वहीं बता दें कि छात्रों की बेहतरी के लिए फैसला ले लिया गया है। जो मुद्दे उठे हैं उन्हें केंद्र को इसी साल ठीक करना अनिवार्य कर दिया गया है ताकि भविष्य में ऐसा कुछ भी ना हो। तो देखिए, Supreme Court ने नीट यूजी मामले पर एक अहम फैसला सुनाया है और अहम फैसला सुनाते हुए उन्होंने ये हवाला दिया है कि कोई भी सिस्टम में गड़बड़ी नहीं थी और पटना और हजारीबाग तक ही जो ये पेपर लीक का मामला है वो सीमित था। और इसके साथ ही बता दें कि एक और अहम फैसला सुनाया गया जहां ये कहा गया है कि परीक्षा अब दोबारा नीट की नहीं ले जाएगी। darsh news पर फिलहाल के लिए इतना ही। देश, दुनिया और बिहार झारखंड की तमाम खबरों को देखते रहने के लिए बने रहें darsh news के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही हमारे Facebook, Instagram और Twitter पेज को भी फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।